नमस्ते, मैं संपूर्णा शर्मा, ADARSH VIDYA MANDIR SHANKAR VIDYA PEETH, MOUNT ABU, हिंदी अध्यापिका। बच्चों, हमारा जो पाठ चल रहा है एक दिन की बादशाहत, आपने देखा कि आरिफ और सलीम, उनके पिताजी ने उनको एक दिन के लिए घर के सारे अधिकार दिए हैं, जिसमें उनकी आज्ञा पे पूरा घर चलेगा, उनके कहने से सारे घर के काम होंगे, सब घर वाले जो बड़े हैं वो उन्हीं का कहना मानेंगे। तो आइए देखते हैं कि आगे किस प्रकार से उनके इस बादशाहत की जो समाप्ति है वो कहाँ पर होती है। तो अब वो दादी के साथ बात कर रहे हैं। ओफो, दादी तो शोर के मारे दिमाग पिघलाए दे रही है, आरिफ ने दादी की तरह दोनों हाथों में सिर थमाकर कहा। जैसे दादी चिल्लाया करती थी कि इन बच्चों ने मेरा जीना हराम कर रखा है, तो उन्होंने भी दादी की तू तू मैं मैं सुनकर और कहा कि दादी तो दिमाग पिघलाए दे रही है, है ना। इतना सुनते ही दादी ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया कि आज ये लड़के मेरे पीछे पंजे झाड़ के पड़ गए हैं, मगर अब्बा के समझाने पर खून का घूंट पीकर रह गई। तो दादी को लगा कि आज तो ये बच्चों ने मुझे परेशानी कर दिया और सबसे ज़्यादा ये मुझे ही परेशान कर रहे हैं कि ये पंजे झाड़ के पीछे पड़ गए हैं, मतलब बुरी तरह से उन्हीं को परेशान करने में लग गए हैं। कॉलेज का वक्त हो गया तो भाईजान अपनी सफ़ेद कमीज को आरिफ सलीम से बचाते दालान में आए। अम्मी, शाम को मैं देर से आऊँगा, दोस्तों के साथ फिर फिल्म देखने जाना है। इधर जो उनके बड़े भाई साहब हैं वो सफ़ेद कमीज पहन के अपने दोनों छोटे भाइयों से बचते हुए बाहर आए ही थे और अम्मी को बोला कि मैं शाम को देर से आऊँगा और फिल्म देखने जाना है मुझे। खबरदार, आरिफ ने आंखें निकालकर उन्हें धमकाया। कोई ज़रूरत नहीं फिल्म देखने की, इम्तिहान करीब है और हर वक्त सैर सपाटे में गुम रहते हैं आप। तो आरिफ ने तुरंत डांट लगा दी कि कोई ज़रूरत नहीं है जाने के लिए, अभी तो आपके एग्ज़ाम है पास में और आप हैं कि बस घूमने फिरने में ही लगे रहते हैं। पहले तो भाईजान एक करारा हाथ मारने लपके, फिर कुछ सोचकर मुस्कुरा पड़े, लेकिन हुजूर अली दोस्तों के साथ खाकसार फिल्म देखने की बात पक्की कर चुके हैं, इसलिए इजाज़त देने की मेहरबानी की जाए, उन्होंने हाथ जोड़ जोड़ के कहा। तो एक बार तो उनकी इच्छा हुई कि उनके चांटा लगा दे, लेकिन कुछ सोच के वो भी मुस्कुराए, क्योंकि उन्हें पता था कि ये तो एक ही दिन की बात है और आज इनको कम से कम अपने मन की कर लेने देना चाहिए। और उन्होंने अपने दोस्तों के साथ फिल्म देखने का पूरा प्लान कर लिया था, तो उन्होंने हाथ जोड़ के उनसे प्रार्थना की कि भाई इजाज़त दे दो। तो बना करे बस, मैंने एक बार कह दिया, उसने लापरवाही से कहा और सोफे पर दराज होकर अखबार देखने लगे। अब उन्होंने कहा तो बना लिया तो हम क्या करें।
तो वो तो जाके सोफे पे एकदम साहब हुक्म बैठ गए। उसी वक्त आपा भी अपने कमरे से निकली। एक निहायत भारी साड़ी में लचकती लटकती बड़े ठाठ से कॉलेज जा रही थी। आप सलीम ने बड़े गौर से आपा का मुआयना किया, इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? शाम तक गारत हो जाएगी। इस साड़ी को बदल कर जाइए, आज वह सफ़ेद वॉयल की साड़ी पहनना। तो इधर तो भाई तैयार होके आए थे, इधर जो उनकी बुआ थी वो भी बड़ी सुंदर साड़ी पहन के और कॉलेज जाने के लिए निकली थी। तो सलीम ने गौर से उनको देखा और बिल्कुल मना कर दिया कि यह ये क्या इतनी भारी साड़ी पहन के कौन जाता है? तो इसको चेंज कीजिए आप तो। और वो जो ऑयल की साड़ी है वही पहन के जाइए। अच्छा अच्छा बहुत दे चुके हुक्म। आपा चिढ़ गई, हमारे कॉलेज में आज फ़ंक्शन है, हमारे साड़ी की शिकने दुरुस्त की। उन्होंने अपने, उन्होंने साड़ी की शिकने मतलब जो सलवटें थी, उनको दुरुस्त की मतलब ठीक किया। तो <clears throat> उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, आज तो हमारे कॉलेज में फ़ंक्शन है तो मैं तो यही पहन के जाऊंगी, उनके कहने का था। वो थोड़ा चिढ़ भी गई। हुआ करे, मैं क्या कह रहा हूँ, सुना नहीं आपने? इतनी अच्छी नकल देखकर आपा शर्मिंदा हो गई। बिल्कुल इसी तरह वो आरिफ और सलीम से उनकी पसंद, मनपसंद कमीज उतरवा कर निहायत बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती थी। अब उन्हें याद आया कि मैं भी तो इसी तरह से जब वो अपनी पसंद के कपड़े पहन के निकलते थे तो उनसे उनकी पसंद की कपड़े जो हैं उतरवा लेती थी और बेकार से कपड़े पहन के उन्हें जाने के लिए बोलती थी। दूसरी सुबह हुई। आज एक जो दिन उन्हें मिला था वो बीत चुका था, है ना। सलीम की आंख खुली तो आपा नाश्ते की मेज सजाए उन दोनों के उठने का इंतज़ार कर रही थी। अम्मी खानसामा को हुक्म दे रही थी कि हर खाने के साथ एक मीठी चीज़ ज़रूर पकाया करो। अंदर आरिफ के गाने के साथ भाईजान मेज का तबला बजा रहे थे और अब्बा सलीम से कह रहे थे कि स्कूल जाते वक्त एक चवन्नी जेब में डाल दिया करो, क्या हर्ज है। तो जो इस पाठ का अंत है वो बता रहा है कि सभी बड़ों को एहसास हो गया था कि छोटे बच्चों की भावनाओं को भी हमें उस गहराई से समझना चाहिए कि हम जब बार बार उनको किसी चीज़, बहुत सारी चीज़ों के लिए जितने भी घर के बड़े हैं सब टोकते हैं, लेकिन हो सकता है कि उन बच्चों का मन भी कुछ करने का करता होगा, उनके मन को भी कितना एहसास होता होगा। तो ये एक जो दिन उनको मिला था उस दिन में उन्होंने वो सभी काम करके अपने सब बड़ों को एहसास करा दिया। तो उनकी भावनाओं को समझते हुए जो अगली सुबह हुई थी तो <clears throat> जो नाश्ते की मेज़ पे थे वो उनका इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि उनके उनके पसंद का ही खाना उस दिन बना।
है ना? और उनको एहसास हुआ कि बच्चों को अगर मीठा पसंद है तो रोज़ खाने में कुछ ना कुछ मीठा ज़रूर होना ही चाहिए, है ना? और उधर भाई भी अपने छोटे भाई के साथ तबला बजा के मेज़ को तबले के जैसा बजा के आनंद ले रहे थे, गज़लों का, गानों का, है ना? और उन्होंने पिताजी से भी बोला कि स्कूल जाते वक्त इनकी जेब में एक चवन्नी डाल देनी चाहिए। कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर हम उनकी इतना सा उनकी बात को समझे तो। आप भी पाठ को एक बार पुनः पढ़ के आनंद ले सकते हैं और अपने अनुभव भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।